कैसे हो आप सब लोग उमीद करते हैं आप सब लोग ठीक होंगे तो मैं आपको इस वीडियो के जरीए बताने वाला हूँ कि आपको कहां पर रहना है और कहां पर खाना है क्योंकि वहां पर खाने का बहुत ज्यादा लपड़ा है क्योंकि किसी किसी होटल में बहुत ज्यादा पैसा लिया जा रहा है दभा कर पैसा लिया जा रहा है श्टूडेंट लोग से तो मैं आपको इसी बात पर सब कुछ किलियर कर देने बाला हूं कि आपको किस तरह से वहां पर रहना है और किस तरह से आपको खाना है और मैं पूरा भीव आपको दिखाने बाला हूं किस तरह स आपको सस्ते में ही काम करके वहां से निकल लेना है क्योंकि देखिए हम लोग a student है और a student life बहुत ही hardly होता है ठीक है क्योंकि मैं भी एक student ही हूँ तो किस तरह से आपको पैसा सेविंग करके वहां से काम करके निकल जाना है मैं आपको इस वीडियों बताने वाला हूं और ऐसा हमें ही provide करा दिया जा रहा है ठीक है तो मैं आपको एक छोटा से request करना चाहता हूं वीडियो सुरू करने से पहले कि आपका भाई बहुत ज्यादा ही मेनद करता तो आपके तरब से अगर एक subscriber मिल जाए तो हमें बहुत ही खूशी होगी तो आपसे request है कि प्लीज आप हमारे चैनल को एक subscribe जरूर कर दीजिएगा ताकि हमें भी अंदर से motivation मिले और मैं दूसरी बात आपको एक बोलना चाहता हूं कि अगर आपको कोई भी फीचकल के related आपको problem हो मतलब की question है कि मैं पूछना चाहता हूं तो आप पूछ सकते हैं क्योंकि हमारा जो फीचकल था छे तार अंदर हो रहा है किस तरह से आपका रनी करा जा रहा है चेस्ट किस तरह से लिए जा रहा है हाइट किस तरह से लिए जा रहा है बेट किस तरह से लिए जा रहा है डेकोमेंट में क्या लग रहा है टेस्ट हो रहा या नहीं हो रहा है ग्राउंड कैसा है रोड है या ग्राउ करना बिलकुल भी ना बुले और अपने दोस्तों तक भी वीडियो को जरूर सेर कर दिजिएगा जिनका भी इस सेंटर पर भीज कल है और उन दोस्तों तक उन दोस्तों से भी एक छोटा से करना चाहता हूं कि आप लोग भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि आने वाले टेम हैं हमें इस सेंटर पर क्या क्या हो रहा है प्रोसेस पूरा फुल रिव्यू मैं आपको इस वीडियो पर इस सेंटर पर के बारे में बताने वाला हूं वीडियो के जरिए से तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले और चलिए मैं आपको वीडियो को जरिये से दिखा देता हूं कि कि इस होटल में आपको खाना है और कि कहां पर आपको रहना है क्योंकि रहने के लिए एक पतीरम धा मंदिल है जहां 50 उर्प ऐसी प्लि बॉलम नहीं वणा चाहिए जितना हमें हुआ है तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको पूरा दिमाळग वे से ठोल हुए रहे गा कि सिर्य में कि इस तरह से किस एरिया में करने यह तो चलिए यह वीडियो को शुरू करते हैं यह देखी यह BASF का केम्प है जो की 61 बटालियन है मैं यहाँ पर आचुगा हूँ जैसे कि आप लोग देख रहे हैं और इधर जो देख रहे हैं यह बस का एरिया इधर से आप आएगा तो बस के तरब से ही आईएगा ठीक है इधर जो देख रहे हैं आप और इधर जो आप आने के बाद रह सकते हैं तो वहां पर देखते हैं क्या-क्या वेवस्ता है और क्या-क्या वेवस्ता नहीं है क्या अच्छा है क्या खराब है सब कुछ देखते हैं वहां खाने पीने का वेवस्ता है या नहीं है सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने बाला हूं इस वीडियो को पूरा देखते रहिएगा, और जैसे कि आप लोग देखर रहा है, सैट सैट से आप दिख रहा है, होटल को गएरा दिख रहा है, तो मैं आपको बताने बाला हूँ, कहां सहस्ता और कहां महाँगा भोजल मिलता है, क्यूंकि देखें हम लोग ए स्टुडेंट हैं कि यह भाई लोगी है कि प्रिश्टल देने के लिए हमें बात किया का कि जैसे कि आप देखेंगे बगल में यह जो है यह होटल है यह यह भी ठीक्स भोजन में बना कर देता है देखें यहां पर अंटा मिल जाएगा आपको 20 रुप्य अंडा और पांच रूप्य रोटी की हिसाब से दिया जाता है में बात किया कि इसने बोल रखा था आप चलते हैं रहने की क Quickly में की ये यहां पर भी आप एक होटल छोटा से देख़ रहे हैं यहां पर भी खाना बहुत अच्छा मिलता देखिए को ना पर आत सब लोग मंदzers तर मंदल के इंदर की वेवस्ता है 15 मंदिर हम लोग कर रहा है जैसे exact लोग मंदिल देख रहे होंगे देखिए हम लोग एंट्रिया भी कर रहे हैं अभी थोड़ा साइड कफी हो भी मैं आपको दिखा देखा हूं देखिए यह लड़के लोग भी आये हुए हैं पीछ कर दोंगे काफी लड़के वहां पर पहुंचे हुए हैं और खुसी की बात बृचि निकार क मंदिल साथ है वहले लोग विहार के लड़के आये हुए मैं निट्री करने वाले हैं या मंदिल मेनत इसलिए मंदिल है इसलिए मैंने सोचा चलो मंदिल का भी थाउसा कवर कर रहेते यह देखे पतीरम धामों तो आपको आने के बाद कोई भी दिक्कत नहीं होने वह इस तरह से वीडियो आपको सूट करके दे रहा हूं घंडा पानी आपको यहां से प्रोवाइड हो जाएगा तो आप थंडा पानी पहर सकते हैं अब इस गेट से हम लोग अंदर चलते हैं और देखते हैं क्या-क्या बेवस्ता है हम लोग एंटरी कर रहा है देखें यह चत पर जाने के लिए लेकर वंदर देखें हम लोग एंटरी कर लिए काफी ज्यादा पंखा भी लगया हुए और देखें बहुत सारे लड़की आया हुए आ सभी का सभी बिहार का ही है सभी दिहार का हैं सभी बेहार का है देखें लोग आयोए यह हमारे बशार है पंखे देखें यह पंखेंट्म भी बहुत सारे हैं ऐसा नहीं है दो-चार पंखा है और लड़की बहुत सारह ऐसा कुछ मेंकधा भी को spiritually होगी सब्दा और मैं तक प्र्छोंन आपको दुसरी तरभी लेकर शलता हूं जिदर आपको नहाने के लिए और वात्रुम के लिए भी सुझाए दे रखिया और दूसरी बात यह है कि यहां पर रहने के लिए सिप आपको पचास उर्पिये ही पे करने पड़ेगे कि यही अच्छा अच्छा किकि हम छोग के लिए एक राथ ही तो चारना तो ज़ादा पैसा देंगे तब एक रात गुजरेगे कमहंए रात गुजरेगा तो मुझे तो कहना है कि आप लोग इधर यहां ही और 50 अर्यार रहकर जाएए इस पचास उर्प्या लिया जा रहा है मैं अगें बोलता हूँ पचास उर्प्या यह देखे नहाने के लिए और यह जो देखे हैं यह बाथरूम था